नीलीमा कटियार भी लोगभवन पहुंच चुकी हैं आप तस्वीरों में देख सकते हैं मैं फिर इस बार जो है वो क्या लग रहा है कि पिछली बार की तरह इस बार फिर मंत्री बने का देखिए भारती जन्ता पार्टी के समर्पित कारे करता होने के नाते और भारती जन्ता पार्टी का सच्चा सिपाही जिस भी भूमिका में जहां भी तैनात किया जाता है डटके मोर्चा लेता है इस बार किसको फिर से विधायक मंदल की आज बैठक होने वाली है तो क्या लग रहा है कि मुख्यमंत्री योगी आदितनात को फिर से एक बार मुख्यमंत्री स्वभाविक है और अभी बैठक होना बाकी है शेश है देखिए बैटक होना शेश है बहुत खुल के नीलीमा कटियार इस पूरे मामले पे नहीं बोली है लेकिन उनका साफतावर पर यही कहना है कि हम को जो भी जिम्मेदारी दी जाएगी उसका हम पूरी तरह से निर्वाहन करेंगे पिछली रिजिम में भी जब योगी आदितनाद की सरकार बनी थी तो नीलीमा कटियार को मंत्री बनाया गया था कैमरा मैं अर्शत के साथ सीमा अबनक्वी भारसमचार लखनव